रुबीना अभीना वलड़ पड़े है जैस्मिन आली से आईए बताते हैं आपको खबर डीटेल में पर उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले नमस्ते दोस्तों मैं हुशोल का जवान और आप देख रहे हैं मूवी जंडा दोस्तों मैं आपको ये बता दू ये जो चार लोग थे घर के अंदर जिनकी इतनी अच्छी दोस्ती थी अब शायद से उनके दोस्ती में ही दरार आ रही है क्योंकि ना सिर्फ घर के बटवारे के वज़े से ये जो चार लोग है वो लड़ाई जगडा कर रहे है पर ऐसा लग रहा है कि इन लोगों की जो दोस्ती है वो भी थोड़ी सी नाजुक पड़ रही है अब मैं आपको ये बता दू दोस्तों कि अगर दोस्ती में दरार आ जाए तो फिर आप कंटेस्टन्ट हो आप उसे कोई फरक नहीं पड़ता है आए बात करते हैं मैं ऐसे क्यों कह रही हूँ मैं ऐसे ये कह रही हूँ क्योंकि जैस्मिन जिन होने ये करना चाहिए था कि अगर उनकी जो दोस्त है वो बटवारे में दूसरी जगा पर है उनको बेडरूम एरिया दे दिया गया है तो ऐसा होना चेहता अगर दोस्त हो आप तो अच्छी तरीके से उसको हैंडल करना चेहता पर यहाँ पर ऐसे नहीं दिख रहा है यहाँ पर ऐसे दिख रहा है कि जब अभिनव आते हैं खाना बनाने के लिए क्योंकि जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि भूक हर्ताल मचा दी है रुबीन आने क्योंकि वो कहती है कि यार खाना अच्छे से हमें नहीं मिल रहा है तो इसलिए जब अभिनव खुद आते हैं खाना बनाने और वो पानी लेना शुरू करते है तब ही से जैसमेन उनकी सारे बरतन ले लेती है और पानी एकदम से फेक देती है वो कहती है कि मैं आपको यहां पर मेरे एरिया में काम करने नहीं दूंगी और जब अभिनव ये बात सुनते है तो अभिनव का एक सेंटिमेंट यानि दोस्ती का सेंटिमेंट हर्ट हो जाता है और अभिनव कहते है इस बात को मैं हर्गिज नहीं भूलूँगा ये जो बात को पूरे शो खतम होने तक नहीं भूलूँगा वो जैस्मेन से भी यह कह देते है कि यार यह तेरे दोस्त होंगे तुझे कुछ भी कहे पर मैं सुनके नहीं लूँगा अब यह देखना है कि क्या आली जैसे रुबीना अभिनव को लगता है कि क्योंकि अगर आप दोस्ती का नाता रखते हैं तो आप नॉमिनेशन में चले जाते हैं उस सामने वाले को नॉमिनेट कर देते हैं आप उनके साथ लडाई जगडा कर रहे तो यह कैसी ही दोस्ती है इनकी यह तो समझ में नहीं आ रहा ऐसे लग रहा है कि सीन अब वाकई आपको क्या लगता है जरूर बताईए हम में इन दे कमेंट बिलोव यह वेटिंग तो ही यू दिस शुल्गाचावान और यू वाचिंग मुवीजदा